हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम hydrocarbons, types of hydrocarbons क्या होते हैं, Alkanes, एल्कीन, Alkynes, ये सब क्या होते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ों को इस वीडियो में जानेंगे। This is your host and दोस्त and your chemistry teacher arshad_inam welcomes you my YouTube channel the educationist. और without wasting the time let's start. Previous video में मैंने organic chemistry स्टार्ट की थी, इंट्रो आपको बताया था और बताया था कि भाई सिंपलेस्ट पार्ट आपके hydrocarbons होते हैं, इनको पेरेंट hydrocarbons भी कहते हैं। So the compounds made from only carbon and hydrogen are called hydrocarbons. कभी कभार उसमें दूसरे कुछ एलिमेंट्स भी पाए जाते हैं, जैसे भाई हैलोजन्स में क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन्स है, सल्फर है, ऑक्सीजन है, फास्फोरस है, उनको हम हेटेरोएटम्स कहते हैं। सभी चीज़ें मैंने डिस्कस की हुई हैं आप लोगों से प्रीवियस वीडियो में, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि भाई इसके टाइप्स क्या-क्या होते हैं। So depending upon the bonding between carbon carbon in hydrocarbons, hydrocarbons को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है एज ऑलरेडी मेंशन। पहला पार्ट इसका बच्चों हो जाएगा Alkanes. ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एल्क प्लस एन्स। एल्क मतलब एल्किल ग्रुप, एन मतलब सिंगल बॉन्ड होता है। केमिस्ट्री के अंदर एन का मतलब ही सिंगल बॉन्ड होता है। इनको पैराफिन भी कहा जाता है क्योंकि, अ, फॉरेन लैंग्वेज के अंदर पैराफिन का मतलब होता है ऐसे कंपाउंड जो लिटिल एफिनिटी वाले होते हैं, मतलब बहुत ही लेस रिएक्टिव होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेथेन एल्केन का एक वेल नॉन एग्जाम्पल है। Number 2 ethane, number 3 propane, number 4 butane, pentane, hexane etcetera. ये सारे के सारे कंपाउंड्स Alkanes कहलाते हैं क्योंकि इनमें बिटवीन कार्बन कार्बन और between carbon and hydrogen only single bond देखने को मिल जाएगा। इनकी अपनी एक Homologous series होती है। फॉर एग्जांपल इनके अगर जनरल फॉर्मूले की बात करूँ तो C N H two N plus two होता है। एल्केन का general formula C N H two N plus two होता है, और जहां पर एन की वैल्यू बेटा 1 से स्टार्ट होती है, 1 2 3 4 एंड सो ऑन। तो अगर इस केमिकल फॉर्मूले के अंदर आप एन की वैल्यू 1 रखेंगे तो मीथेन डिराइव हो जाएगा फॉर्मूला, 2 रखेंगे तो एथेन, 3 रखेंगे तो प्रोपेन, 4 रखेंगे ब्यूटेन, 5 रखेंगे पेंटेन। तो इस तरह से ये Homologous series आगे एक्सटेंड होती चली जाएगी। अब Homologous series क्या होती है, कैसे डिराइव की जाती है, इसके ऊपर भी मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर एल्केन के अंदर मैं बात करूं, इनकी मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की बात करूं, तो कार्बन कार्बन के बीच या कार्बन और हाइड्रोजन के बीच आपको सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड देखने को मिलेगा। फॉर एग्जांपल मीथेन की स्ट्रक्चर बनाई हुई है, चारों के चारों बॉन्ड सिंगल बॉन्ड है। एथेन की बात करें तो एथेन के अंदर दो कार्बन आपस में जुड़े रहते हैं सिंगल बॉन्ड से, और ईच एंड एवरी कार्बन जुड़ा रहता है फर्दर हाइड्रोजन एटम से। तीन तीन हाइड्रोजन यहाँ पर एटम हो जाएंगे। बात करूं अगर बेटा मैं प्रोपेन की, तो तीन कार्बन दिए हुए यहाँ पर जुड़े हुए हैं, तीनों के तीनों सिंगल बॉन्ड से, और हाइड्रोजन से जुड़े हुए हैं सभी carbon only with single bond. तो बेसिकली ऐसे hydrocarbons जिनके अंदर कार्बन कार्बन या कार्बन और हाइड्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट होता है बेटा, उनको कहते हैं हम alkanes या पैराफिन्स। दूसरा टाइप होता है इसका यहाँ पर Alkenes. अब ये भी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है यहाँ पर, एल्क मतलब एल्किल ग्रुप, ईन मतलब डबल बॉन्ड। केमिस्ट्री के अंदर ईन का मतलब डबल बॉन्ड ही होता है, कहीं भी आपको ईन नजर आए तो इसका मतलब वहां पर डबल बॉन्ड होता है। इनको ऑलिफिन भी कहते हैं बच्चों, क्योंकि फॉरेन लैंग्वेज के अंदर ऑलिफिन का मतलब होता है ऑयल फॉर्मिंग। जितने भी वेजिटेबल ऑयल होते हैं वो सारे के सारे Alkenes कंपाउंड होते हैं। अब Alkenes होते क्या है? The hydrocarbons which contain at least one और more double bond between carbon carbon atom are called alkenes. अब एल्केन के अंदर कार्बन कार्बन के बीच या कार्बन और हाइड्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा तो उनको एल्केन ही कहेंगे। लेकिन Alkenes के अंदर बेटा आप कहेंगे वो ये है कि डबल बॉन्ड कार्बन Alkenes के अंदर बेटा only double bond carbon carbon के बीच होता है, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूँ तो भाई C two H four ethene, C three H six propene, C four H eight butene, C five H ten pentene etcetera. तो हर एक कंपाउंड के एंड में ईन लगा नजर वहां पर आता है। इनके अगर जनरल फॉर्मूले की बात करूं बेटा तो C N H two N इनका जनरल फार्मूला होता है, जहां पर एन की वैल्यू स्टार्ट होती है टू से। याद रहे एक एटलीस्ट डबल बॉन्ड के लिए कम से कम दो कार्बन का होना जरूरी है। तो जो Alkenes की Homologous series होती है वो दो कार्बन एटम से शुरू होती है। मतलब यहां पर अगर आप एन की वैल्यू टू रखेंगे तो एथीन आ जाएगा फॉर्मूला, तीन रखेंगे तो आपका प्रोपीन, चार रखेंगे ब्यूटीन, पांच रखेंगे पेंटीन एटसेट्रा। ऐसे ही Homologous series बढ़ती हुई चली जाएगी। अब लुईस स्ट्रक्चर की बात करूं, अगर आपको मैं डबल बॉन्ड दिखाऊं तो पहला एग्जांपल लेते हैं यहां पर एथीन का। तो उसके अंदर दो कार्बन एटम होते हैं, दोनों डबल बॉन्ड से जुड़े रहते हैं और दोनों के पास दो दो हाइड्रोजन होते हैं जो सिंगल बॉन्ड से जुड़े रहते हैं। मैंने पहले ही बताया Alkenes के अंदर डबल बॉन्ड कार्बन कार्बन के बीच होना चाहिए, कार्बन हाइड्रोजन के बीच तो डबल बॉन्ड बन ही नहीं सकता। तो ये प्रोपीन का फॉर्मूला है। बात करें हम एथीन सॉरी, तो ये प्रोपीन की बात करें तो तीन कार्बन एटम्स यहाँ पर प्रेजेंट हैं और तीन में से किसी भी दो कार्बन के बीच यहाँ आपको डबल बॉन्ड देखने को मिल जाएगा और बाकी ये जुड़े हुए हैं यहाँ पर दो हाइड्रोजन से, जस्ट लाइक that, और ये दो हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ होगा और फर्दर इसके पास तीन हाइड्रोजन हो जाएंगे। तो ये लुईस स्ट्रक्चर है। तो Alkenes की अगर हम बात करें, एल्कीन का नाम आती है, आप समझ जाइएगा कि उसके अंदर एक या ज़्यादा डबल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। Hydrocarbons का थर्ड पार्ट होता है Alkynes. ये भी दो वर्ड से मिलकर बना है, एल्क मतलब एल्किल ग्रुप, आइन मतलब ट्रिपल बॉन्ड। जहां पर भी आइन आपको नजर आए तो आपको समझ जाना है कि वहां पर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है, एक हो या ज्यादा हो, ठीक है। इनका जनरल फॉर्मूला हो जाएगा C N H two N minus two, जहां पर एल्कीन की तरह शुरुआत होगी एन की वैल्यू टू से, क्योंकि एक ट्रिपल बॉन्ड के लिए दो कार्बन का होना बहुत जरूरी है, two three four etcetera and so on. तो अगर इस जनरल फॉर्मूले के अंदर अगर आप एन की वैल्यू टू रखेंगे तो फॉर्मूला निकल कर आएगा सी टू एच टू, ठीक है भाई, C two H two multiply two minus two तो टू आ जाएगा। इसका नाम होगा इथाइन। तीन रखेंगे तो प्रोपाइन, चार रखेंगे तो ब्यूटाइन। तो इस तरह से ये Homologous series बढ़ती हुई चली जाएगी। स्ट्रक्चर की बात करें तो एथाइन की स्ट्रक्चर की देखें तो कार्बन कार्बन के बीच एक ट्रिपल बॉन्ड होता है, दो हाइड्रोजन वहां पर जुड़े रहते हैं। बात करें प्रोपाइन की तो एक कार्बन एज इट इज होगा और वहां पर दो कार्बन के बीच इस तरह से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर वैलेंसी पूरी हो रही है कि कार्बन की, इसलिए यहाँ पर हाइड्रोजन नहीं है। ब्यूटाइन की बात करें तो C H three C triple bond C और सी एच थ्री, तो एटलीस्ट वहां पर आपको एक ट्रिपल बॉन्ड देखने को मिलेगा, ज्यादा भी हो सकते हैं। So these are the types of the hydrocarbon. आपने देखा कि भाई एल्केन, एल्कीन, Alkynes, ये तीन टाइप होता है। एल्केन के अंदर सिंगल बॉन्ड पाया जाता है, ईन के अंदर डबल बॉन्ड पाया जाता है और Alkynes के अंदर ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है। इनके जनरल फॉर्मूले मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए, बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। इनके जनरल फॉर्मूलेज को याद कर लीजिएगा। और if you found a value in this video तो like this video, share this video और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की और दूसरी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Now this is your host and दोस्त and your chemistry teacher arshad_inam taking signing off. Thank you, have a nice day and bye bye.